बॉलिवुड में जब भी बात पहले सुपरस्टार की होती है तो लोगों को सिर्फ एक ही नाम याद आता है और वो है राजुश खन्ना लेकिन बॉलिवुड में आज एक ऐसा सुपरस्टार है जिसकी फैन फॉलॉइंग सबसे जादा है और वो कोई और नहीं बलकि सबके भाई जान सलमान खान है एक टाइम था जब लोग राजुश खन्ना के लिए पागल हुआ करते थे वैसे ही आज के टाइम में लोग सलमान के लिए पागल है ये तो आप जानते ही हैं कि राजुश खन्ना के नाम एक अनोखा रिकॉर्ड है जिसे आस तक कोई नहीं तोड़ पाया अरे भई राजश की लगातार बैक टू बैक पंधरा फिल्में हिट हुई थी और हर कोई कहता है कि इस रिकॉर्ड को अगर कोई तोड़ सकता है तो वो है सलमान खान वहीं सलमान राजश खन्ना के इस रिकॉर्ड को तोड़ते भी दिख रहे थे लेकिन टूब लाइट के फ्लॉप होनी की वज़ा से ऐसे नहीं हो सका बता दे कि टूब लाइट से पहले सलमान की 10 फिल्में हिट हुई थी और टूब लाइट और टाइकर जिन्दा है के साथ ये आकड़ा 12 हो जाता लेकिन अब तो भायचान को एक से शुरुआत करनी पड़ेगी दिसंबर में टाइकर जिन्दा हैं रिलीज हो रही है अगर ये फिल्म हिट हो जाती है तो फिर सलमान को 14 और हिट फिल्म देनी होंगी इतना ही नहीं सलमान को इस बात का भी ध्यान देना पड़ेगा कि वो आप कोई भी फिल्म फ्लॉप न दे अगर सलमान ने एक भी फिल्म अप फ्लॉप दी तो फिर राजेश खन्ना का रिकॉर्ड तोड़ने के लिए किसी दूसरे स्टार को कोशिश करने पड़ेगी एनमेफ न्यूस की रिपोर्ट